दादी जी ने बताए घर की बरकत वाले उपाय, kitchen tips. रोटी बनाते समय पहली रोटी को हमेशा मोड़ कर रखें, बहुत ही शुभ होता है। खाना कभी भी जूता या चप्पल पहनकर नहीं पकाना चाहिए। रोटी बनाते समय तवे को पहले अच्छी तरह धोकर साफ करें, उसके बाद तवे पर एक चुटकी नमक डालकर रोटी पकाना अच्छा होता है। मटर पुलाव या फिर बिरयानी बनाते समय पकाने वाला बर्तन हमेशा बड़ा लें। जैसे यदि आप एक किलो चावल का पुलाव बना रहे हैं तो आप पाँच लीटर का बर्तन लें, इससे चावल टूटेगा नहीं। यदि आप पुदीना सुखाकर स्टोर करना चाहते हैं तो पुदीने को इकट्ठा करके जड़ से बांधकर छाया में उल्टा लटका दें और थोड़ा सूख जाने पर उसकी पत्तियों को अलग कर लें और किसी एयर टाइट डिब्बे में रखने से साल भर तक इस्तेमाल कर सकते हैं। चाय को ज़्यादा सुगंधित बनाने के लिए उबलते पानी में संतरे के सूखे छिलके, छोटी इलायची के सूखे छिलके, तुलसी की पत्तियाँ और थोड़ा सा अदरक डाल दें। इससे चाय में बहुत ही अच्छी सुगंध आएगी। करेले की कड़वाहट को दूर करने के लिए इसके छिलके को उतारकर नमक वाले पानी में कुछ समय के लिए डालकर रख दें। ऐसा करने से करेले की कड़वाहट दूर हो जाएगी। अरबी की चिकनाहट को दूर करने के लिए अरबी के छिलके को उतारकर इसे नमक के पानी में डुबोकर रख दें। इसके बाद अरबी को नमक वाले पानी से निकाल दें और अरबी को सूखे कपड़े से साफ करें, जिससे इसकी लेस ख़त्म हो जाएगी। किसी भी सब्जी में पहले खटाई ना डालें। जब आपकी सब्जी आधे से ज़्यादा पक जाए तब आप इसमें खटाई डालें। पहले खटाई डालने से आपकी सब्जी अच्छे से नहीं गलेगी। अगर आप सब्जी में नींबू का प्रयोग करना चाहें तो आप सब्जी में नींबू तब डालें जब खाना रेडी हो जाए, नहीं तो इसमें विटामिन सी नष्ट हो जाता है। आमलेट को बनाते समय इसमें एक चम्मच दूध मिला दें, जिससे हमारा आमलेट मुलायम और सफ़ेद बनेगा।
हरी सब्जियों को उबालते समय इसमें थोड़ा सा नमक और चुटकी भर चीनी मिला दें, जिससे सब्जी का हरा रंग बरकरार रहता है। आलू को उबालते समय पानी में थोड़ा सा नमक डाल लें और ऐसा करने से आलू फटेंगे नहीं और इसका छिलका भी आसानी से उतर जाएगा। नारियल की बर्फ़ी बनाते समय दूध की जगह मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करें। छोले और मटर को जल्दी से उबालना हो तो इसमें नारियल तेल की तीन से चार बूंदें इस्तेमाल करें। इससे हमारे छोले और मटर जल्दी से उबल जाएँगे। अगर आप दाल को कुकर में बना रहे हो तो इसमें तीन से चार बूंदें सरसों के तेल की डाल लें। ऐसा करने से जो दाल का पानी है, वह कुकर से बाहर नहीं आएगा। रसदार सब्जी का मसाला भूनते समय इसमें थोड़ा सा मीट मसाला इस्तेमाल करें। इससे हमारी सब्जियों का स्वाद दुगना हो जाता है। पूरी का आटा गूंथते समय इसमें थोड़ी चीनी, नमक और अजवाइन और फिर रिफाइंड तेल डालें। इससे आपकी पूरी खस्ता बनेगी। सूखी सब्जी जब बनकर तैयार हो जाए तो आप इसमें किचन किंग मसाला डालें। इससे आपकी सब्जी में अच्छा स्वाद आएगा। दही को जमाते समय इसमें थोड़ी चीनी डालें, जिससे आपका रायता बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। आटे को गूंथते समय पानी में आधा कप दूध मिलाएँ और इस पानी से आटे को गूंथें। इससे आटा मुलायम और इसकी चपाती भी अच्छी बनेगी। चावल को बनाते समय इसमें आधे नींबू की बूंदें डालें। इससे चावल खिले खिले बनेंगे। लहसुन को आप अंधेरे में रखें। ऐसा करने से लहसुन सूखेगा नहीं। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप्स के साथ। धन्यवाद दोस्तों।